तो केसे हो आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप एकदम मस्त और स्वस्थ हो और मैं भगवान ये आपकी लंबी उम्र की दुआ करता हूं। तो दोस्तो आपके इस चिड़िया को तो अपने घर या गांव में देखा ही होगा जिसको हम गोरया के नाम से भी जानते हैं। तो भाई लोगों आज हम इस गोरया का एक बहुत ही सुंदर कागज से बना स्टैच्यू बनाने वाले हैं जिसमें हमें बहुत कड़ी मेहनत लगती है। इस चिड़िया को बनाने के लिए हमको अपने दिमाग को घोड़े की भांति दौड़ना पड़ता है। तो आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि प्लीज आप इस वीडियो को कम से कम एक लाइक जरूर करें और अपने छोटे भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले एक कुछ इस तरह का कागज लेंगे, फिर एक कैंची से कागज के दोनों सिरों पर कुछ इस तरह छोटे छोटे कट लगा देंगे और उसके बाद कागज को अपने हाथों से मोड़कर एक टेप से चिपका दिया जाता है और फिर एक कैंची से पूंछ वाले हिस्से पर कट लगा देंगे। फिर एक ग्लूगन की मदद से गौरैया के ढांचे पर कागज के टुकड़ों को बड़ी सावधानी से लगा देंगे। दोस्तों हम चिड़िया के ऊपर कागज के टुकड़े को चिपकाते हैं तब तक आपको कोना पक्षी सबसे ज्यादा पसंद है उसका नाम कमेंट में बताओ। मैं थाने बता दूं कि मारो फेवरेट पक्षी तोता है जो कि मुझे बहुत पसंद है। मुझे आपकी कमेंट का इंतजार है, जो जल्दी बताना। तो कागज को चिपका देने के बाद चिड़िया की कागज से चोंच बनाकर लगा देंगे। फिर एक जेल को चिड़िया के हिस्सों पर एक बरस की मदद से लगा दिया जाता है और फिर गोरिया की आंखों को चिपका देंगे। उसके बाद एक केली की मदद से चिड़िया के सिर पर लेप लगाकर चिड़िया की आंखें बनाई जाती है और फिर एक कागज को कैंची से गोल टुकड़े की तरह काट लेंगे और फिर कैंची से कागज के टुकड़े पर डिजाइन बनाई जाती है और फिर डिजाइन बनाने के बाद चिड़िया के पंखों को बारी बारी से बना दिया जाता है और बड़ी सावधानी से चिपका दिया जाता है। हम पंखों को लगाते हैं तब तक भाई लोगों अपने मम्मी पापा से तो सभी प्यार करते हैं, लेकिन अपनी इंडियन आर्मी से कौन कौन प्यार करता है वो कमेंट में जय हिंद वंदे मातरम लिखेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो फिर पंखों को लगाने के बाद तार के कुछ छोटे छोटे टुकड़े को काट देंगे और उनको कुछ इस तरह फोड़कर कागज की परत लगा देंगे। उसके बाद प्लास और ग्लूगन की मदद से चिड़िया के पैरों का निर्माण किया जाता है। उसके बाद चिड़िया के पैरों को लगा देंगे और उसके बाद चिड़िया की छोटी मोटी रिपेयरिंग की जाती है और फिर अंत में चिड़िया के शरीर पर आवश्यकता के अनुसार कलर किया जाता है, जो कि बहुत मुश्किल का काम है जिसमें बहुत सावधानी की जरूर होती है। तो आप कलर करने के बाद दोस्तों चिड़िया बहुत ही गजब बनी है। दोस्तों अगर आप इस कागज की चिड़िया को अपने बगीचे में कुछ इस तरह रख दोगे तो आपको अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होगा कि ये नकली चिड़िया है या ओरिजिनल। तो वीडियो अच्छी लगी तो जाते जाते फटाफट लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थाका आगे हाथ जोड़ा भाई साहब कर दो लाइक कर दीजो आला। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।